अलो दोस्तों एक बार फिर आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल MSDigitals में इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना अर्टी पोर्टल ओपन कर लेना है और नीचे की तरफ स्कॉल्ल डाउन करेंगे तो यहां पर आवेधन अधतन करें लिखा आएगा अब यहां detail फिल करके OTP send करना है आपको जैसे OTP आएगा देखिए यह पेज ओपन हो जाएगा यहां पर आपको one time password और आपका जो application का वर्जन है वो पूछेगा और verification code तो यह verification code और यह आपको कहा मिलेगा यह हम आपको बताते हैं सबसे पहले OTP आगया है हमारे mobile पे तो हम उसको OTP को पहले यहां पर फिल करेंगे उसके बाद हम आपको बताएंगे कि यह दो चीज़ें आपको कहा मिलेगी तो चलिए यह OTP हम यहां पर फिल कर लेते हैं अब देखिए यह पुराना form जो आपने फिल किया था यहां पर देखिए यह version दिखा रहा है आपको यह one और application form फिर से खुल जाएगा दुधी चरण के लिए अब यहां आपको कुछ नहीं करना है सीधर नीचे के तरफ स्कॉल डाउन करके जाना है और जहां आपको इसकूल दिखाई देंगे उसकूल की code में आपको टिक कर रहा हुआ दिखाएगा आपने पिछली वार फिल किया था तो आपको क्या करना है उन स्कूलों में से जिस स्कूल को आपको नहीं लिया है अपने admission या आपका नाम नहीं आया है आपको की करना है पहला choice बदलना चाहते हैं सकते हैं इसकूल कम करना चाहते हैं इसकूल कम कर सकते हैं हम यहां क्या करेंगे अब हम दूसरे स्कूल को पहले लेंगे क्योंकि यहां पर हम दूसरे स्कूल करना चाहते हैं हम कर सकते हैं तो हम यहां पर तीन आपसंस ले लेंगे दो इसकूल या तीन इसकूल बोलता है लेकि यह देखे यह हम यहां से अब एक स्कुल को टिक हटा दे रहे हैं हम यह स्कुल नहीं लेना चाहते हैं तो इसके बाद क्या करेंगे हम आगे की बढ़ेंगे इसमें और नीजी की तरफ में जाएंगे आप तो आपको यहां पर आपका डिस्ट्रिक्ट करने के लिए बुलेगा तो आपको हम और आपको जो अफ्लोड करने के लिए सब्मेट करना जैसी आप सब्मेट करेंगे यहीं सकसे हो जाएगा Kleans आपको दुबारा application यहां से success होगा, print कर लेना है आपको यहां से यह देखे, यह से आप okay करेंगे, यह आपका application यहां पर दिखाई देगा आपको, इसको आपको print कर लेना है, तो ऐसा है यह आपको बिल्कुल easy process है इस बार का, आप घर से भी कर सकते हैं, तो इस तरह से आप य वीडियो को लाइक सेर जरूर कीजेगा, साथी चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलेगा, और जितने भी लोग हैं, फटा फट अपना reach wise फिर से कर सकते हैं, यहां से फटा फट कर लें, ताकि आपके बच्चे का फिर से दूसरे स्कुल में admission हो सके, इस वही लोग सामिल होंगे जिन्होंने पिछली बार आवेदन किया था, नए लोगों के लिए यह बिल्कुल भी नहीं है, उम्मीद है, आपको यह जानकरी जरूर पसंद आएगी, पसंद आए तो वीडियो को लाइक सेर करना बिल्कुल न भूलें, और चैनल को सब्सक्राइ कि येगा, थैंक्यू